अरबात करनाटक की कर लेते हैं, COVID-19 के लिए बनी करनाटक की टेक्निकल आइडवाजरी कमीटी का कहना है कि वाइरस के दूसरे वीप की जनवरी और फरवरी 2021 के बीच आने की समभावना है। बेहतर करने का सुझाओ भी दिया है। समितिका कहना है कि जनवरी के पहले हफते तक बेट, ICU और वेंटिलेटर्स की व्यवस्था को सुनिश्चित किया जाए। इसके साथी पब्लिक और प्राइविट सेक्टर में वैक्सिन के आने से पहले सारी तैयारियां कर ली जाए। व कुरा देश एक तरीके से लड़ रहा है। वहीं करनाटक में दूसरी वेब के आने की बात की जा रही है। टेकनिकल आइडवाजरी कमीटी की सला पर करनाटक सरकार नए साल के जश्नों को सारवजिनी के जगहों पर प्रतिबंधित करने पर विचार कर रही है। बीबी एम जनवरी तक रात आठ बजे से सुबह पांच बजे तक नाइट करफ्यू लगाने पर विचार भी कर रही है। तो करनाटक में दूसरी वेब की जैसे बात की जा रही है। और इस पर और जादा जानकारी ले ले लेते हैं हमारी सहयोगी नीहा इस वक्त हमारे साथ जुने। जी नेहां दूसरी लहर की बात की जा रही है। क्या कुछ अगर कहें राज्य सरकार की तरफ से साउधानिया बढ़ती जाएंगे और कैसा क्या होगा उनका अगला कदम। लेकिन ऐसे ही टाइम पे केरलेस होने का टाइम नहीं है। सरकार ने अभी वान किया है कि सेकंड वेव जो है इनफाक्ट वो जैनवरी फेब्रिवरी के टाइम पे आने वाली है। और इसी के लिए आज पूरे करनातक में तैयारी भी हो रही है। जैसे कि आपने अल्ड़ी ये सारे एरिया में पूरा कंप्लीट सेलिब्रेशन का बैन करने का प्लान बना रही है अभी सरकार क्योंकि थर साल जैसे कि आप जानते हैं ये पूरे एरिया में लोग जैसे भरते हैं कि बिलकुल चलने तक भी जगह नहीं रहता है और इसी कारण इस साल करनातकी सरकार चल रही है जैसे कि आप जानते हैं हर साल टिकेटेड इवेंट जो रहते हैं जहां कि पब्स हो या क्लब्स हो वहाँ पे टिकेट बेचे जाते हैं न्यू यू यू पार्टीज के लिए वहाँ पे भी रिस्रिक्शन लगाने वाले हैं नियरली ओनली 50% अफ दे कैपासिटी अभी उनको allow किया जा रहा है और ऐसे ही टाइम पे करनाटक की सरकार काफी सोच लगा रही है अभी second wave जो आने वाला है उसको कैसे टैकल किया जाए क्या night curfew लगाने की necessity है 26 December से 1st January तक एक week पहले से almost अभी night curfew लगाने का भी plan सोचा जा रहा है लेकिन ये देखना बाकी है कि अभी chief minister का किन restrictions के लिए permission या green signal देंगे और क्या-क्या restrictions लगाए जाएंगे second wave को in fact टैकल करने के लिए जी बिलकुल नहीं आपका बहुत बहुत शुक्रिया और दूसरी wave राज जी को जादा नुकसान न पहुंचाए किसी को हानी न पहुंचाए इसके लिए क्या कुछ कदम उठाये जाएंगे देखने वाली बात होगी